To stock analysis Akash friends आज हम करने वाले एनालिसिस Balaji Amines लिमिटेड का एक बहुत प्यारा सेटअप बन रहा है चार्ट्स पे। तो बिल्कुल देखेंगे, इसके बाद थोड़ी तेज़ी भी हमें स्टॉक में दिखाई दे सकती है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड कर रहे हो या फिर आपने इसमें लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्ट किया है तो ये वीडियो होने वाली है आपके लिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है फ्रेंड्स तो पूरी ज़रूर देखना। सबसे पहले देखेंगे पास्ट परफॉर्मेंस कैसा रहा है स्टॉक का। आज थी स्टॉक में गिरावट टू परसेंट की। फाइव डेज़ की गिरावट देखें तो माइनस पॉइंट फोर एट एकदम नेग्लिजिबल गिरावट है, कुछ इतनी गिरावट नहीं देखी। वन मंथ की देखी जाए तो सिक्स परसेंट की गिरावट स्टिल कम गिरावट है। सिक्स मंथ की गिरावट देखी जाए तो one point six two percent again इतने नहीं है। ईयर टू डेट मतलब जो वन जैन से लेके अब तक कितने गिरावट हो चुकी है स्टॉक में तो मैसिव ट्वेंटी परसेंट की गिरावट हो चुकी है स्टॉक में। और फ्रेंड्स स्टॉक ऐसा नहीं है कि ख़राब स्टॉक है, बहुत अच्छा स्टॉक है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स है, तो अच्छी खासी स्टॉक में गिरावट हो चुकी है। चलिए, बट जो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता था पास्ट डेटा में वो आपको दिखाऊंगा। वन ईयर की गिरावट, वन ईयर में गिरावट नहीं हुई, nine point positive nine point seven zero के रिटर्न्स मिले। फाइव ईयर्स में six ninety one point two three percent huge returns मिले। बट यहाँ पे भी आपको देखना चाहिए, आपको क्या देखना चाहिए, max massive ten thousand three seventy five percent के रिटर्न्स, बहुत बहुत बड़े रिटर्न्स दिए हैं स्टॉक ने। इससे आप समझ सकते हो कि स्टॉक में पोटेंशियल क्या है, कितना अच्छा स्टॉक है। देखिए कंटिन्यूस कंसोलिडेशन करा था स्टॉक 2001 से, और फाइनली जब 2021 में वो जब मैसिव हमें गिरावट देखने मिली थी कोविड की वजह से, उसके बाद देयर वाज नो स्टॉपिंग. एक बिल्कुल मैं कह सकता हूँ कि एक बिल्कुल एक बुलेट ट्रेन की तरह इसमें स्टॉक में आई थी तेज़ी, बिल्कुल कहाँ पे स्टॉक नहीं रुक रहा था। और आपको एक सरप्राइज की बात भी बता दूँ, अपने ऑल टाइम हाई से स्टॉक 45 टू 50 परसेंट भी डाउन है। तो आप समझ सकते हो कि स्टॉक में कितने अच्छे रिटर्न्स बना के दिए हैं। और मैं आपको वैलिडेशन के लिए कि स्टॉक कितना अच्छा है, देखिए एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया था कल ही, Balaji Amines share turned one lakh rupees investment into seventeen crore rupees. तो देखिए फ्रेंड्स, इतने अच्छे रिटर्न स्टॉक ने दे दिए हैं। आप जाके आर्टिकल पढ़ सकते हो, बहुत अच्छा आर्टिकल है, आप जाके पढ़ सकते हो, बहुत अलग बातें लिखी है। देखिए फ्रेंड्स, पर्सनली ये स्टॉक बहुत अच्छा है। जस्ट बिकॉज अभी गिरावट हो चुकी है फोर्टी फिफ्टी परसेंट डाउन, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि कंपनी ख़राब परफॉर्म कर रही है इसके बाद से स्टॉक हो जाएगा क्रैश, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फंडामेंटल्स अभी भी बहुत स्ट्रांग है। देखिए friends, last one year one year में जैसे मैंने कहा कि स्टॉक में बहुत बहुत अच्छी तेज़ी आई थी, और थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग बननी थी एंड अगेन मार्केट कंडीशंस आप सबको पता है वीक मार्केट कंडीशंस है। और फिर जो ऐसे स्टॉक जो बहुत ही रन अप कर चुके हैं last one year two years में, सब में पिटाई हुई है फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि देखिए स्टॉक अच्छा है फ्रेंड्स, बिल्कुल ख़राब नहीं है। अगर आपने इसे लिया है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए तो आप बिल्कुल मैं कहना चाहूँगा कि होल्ड करके चल सकते हो। चलिए लॉन्ग टर्म के लिए देख लिया, शॉर्ट टर्म के लिए क्या करना चाहिए इसके लिए हम जाने वाले हैं चार्ट्स पे। चलिए आ चुके हैं हम Balaji Amines के चार्ट पे। यहाँ पे हमें मंथली टाइम फ्रेम है और मंथली टाइम फ्रेम मैंने लगा है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। चलिए इंपॉर्टेंट लेवल्स दिखाना चाहता था मैं यहाँ पे कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स है। स्टॉक ले रहा है सपोर्ट कौन से लेवल पे, 50% के लेवल पे, ये रहा 50% और ये स्लैब हो सपोर्ट कंटिन्यू इस कंटिन्यूसली इस जोन में स्टॉक सपोर्ट ले रहा है, जो कि दिखाता है कि यहाँ से हमें एक रिवर्सल भी दिखाई दे सकता है, बहुत हाई चांसेस है। चलिए ये देख लिया हमने इंपॉर्टेंट लेवल्स क्यों है, यहाँ से ही स्टॉक क्यों थोड़ा सा सपोर्ट ले रहा है, यहाँ से क्रैश होने के चांसेस क्यों कम दिखाई दे रहे हैं। चलिए यहाँ से हम जाएंगे वीकली टाइम फ्रेम में और देखेंगे और क्या चीज़ें दिखाई दे रही है। आ चुके हम वीकली टाइम फ्रेम में। वीकली टाइम फ्रेम आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है। कौन सा पैटर्न बन रहा है? ट्रिपल बॉटम पैटर्न। देखिए ये रहा first bottom, second bottom and third bottom के इस पे अगर स्टॉक इन लेवल पे कर लेता है सस्टेन और यहाँ से अपवर्ड जर्नी स्टार्ट कर लेता है तो आपको बहुत जल्दी ये लेवल्स देखने मिल सकते हैं। आराम से 3500 के लेवल्स आपको देखने मिल सकते हैं अगर स्टॉक ने इन लेवल्स पे सस्टेन कर लिया तो। और 3500 क्रॉस होने पे आपको वापस से ऊपर के लेवल्स भी दिखाई दे सकते हैं, बहुत हाई चांसेस है। तो ये था ट्रिपल बॉटम पैटर्न, वो बन रहा है स्टॉक में, एक बुलिश पैटर्न है। वेट करना पड़ेगा कैसे स्टॉक प्ले करता है। अगेन मैंने कहा दिया कि ये बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट जोन बन चुका है, यहाँ पे स्टॉक सपोर्ट ले सकता है। और एक चीज़ यहाँ पे वैलिडेशन करना चाहूँगा कि क्यों सपोर्ट ले सकता है। फर्स्ट तो देखिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट का 50% का लेवल है। सेकेंड रीज़न क्या है, इसके लिए हम जाएंगे अगेन डेली टाइम फ्रेम में। चलिए आ चुके हैं हम डेली टाइम फ्रेम में। डेली टाइम फ्रेम हम देख सकते हैं कि जो एक यहाँ पे बन रहा था फॉलिंग वेज पैटर्न, वो आता है यहाँ पे ब्रेकआउट। ब्रेकआउट होने के बाद क्या हुआ है, स्टॉक ऊपर गया है एंड स्टॉक ने वापस से रिट्रेस किया है। देखिए फ्रेंड्स जब जब ब्रेकआउट होता है तब देखिए स्टॉक हमेशा ऊपर जाता है, रिट्रेस लेता है एंड वापस से ऊपर जाता है और ये बहुत अच्छा ब्रेकआउट माना जाता है। तो सो फार स्टॉक ने ब्रेकआउट लेके जो अपना सपोर्ट है ट्रेंड लाइन वाला वहाँ पे ही स्टॉक है, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है फ्रेंड्स। तो अगर यहाँ से सस्टेन करके स्टॉक ऊपर जाता है तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको बहुत बहुत अच्छे रिटर्न्स देखने मिल सकते हैं स्टॉक में। तो ये थे वो रीज़न जिसकी वजह से मैं कह रहा था कि एक बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न बन रहा है। फर्स्ट रीज़न क्या था, अगेन मैं थोड़ा सा कर दूँ समराइज। देखिए फर्स्ट रीज़न है फिबोनाची का 50% रिट्रेसमेंट।
सेकंड रीज़न क्या था? सेकंड रीज़न है कि ट्रिपल बॉटम पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। थर्ड रीज़न क्या था? थर्ड रीज़न था यहाँ पे फॉलिंग वेज था, वहाँ से हुआ है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट लेने के बाद स्टॉक यहाँ पे रिट्रेस कर रहा है नीचे के साइड, यहाँ से अभी ऊपर जाने के चांसेस बहुत हाई हो चुके हैं। तो थ्री पॉजिटिव रीजंस है जहाँ से हम कह सकते हैं कि स्टॉक में तेज़ी एक शॉर्ट टर्म में दिखाई दे सकती है एंड इसकी वजह से हमें हाई लेवल्स भी दिखाई दे सकते हैं। चलिए देखिए चार्ट कैसा है, टारगेट्स भी मैंने दिए, बट स्टॉप लॉस आपको लगाना होगा जैसे मार्केट कंडीशन चल रहे हैं। तो आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस देने वाले मैं two thousand six hundred just for safety. देखिए मैंने चार्ट आपको एक्सप्लेन कर लिया, क्या सेटअप दे रही है वो भी एक्सप्लेन कर दिया, बट अगर मार्केट कंडीशंस खराब होते हैं तो स्टॉक सारे ही नीचे जाएंगे। तो उस सेफ्टी पर्पज़ के लिए 2600 का होने वाला है स्टॉप लॉस एंड इसमें मेरा शॉर्ट टर्म टारगेट होने वाला है 3500 का। तो ये था मेरा टारगेट एंड स्टॉप लॉस इस स्टॉक के लिए और ये था मेरा शॉर्ट एनालिसिस। फिर भी आपको कुछ डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। एंड वीडियो अच्छी लगी हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। ऐसे और क्वालिटी कंटेंट आपको मिलते रहेंगे फ्यूचर में भी। So that's it for today friends, thank you and God bless you all.